नमस्कार दोस्तों हमारे यूटूब चैनल वेबसाइट बाबा में आपका स्वागत है दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे वेबसाइट के बारे में बताने जा रहा हूँ जिससे आप बड़े असानी से अपनी फोटो का बैक ग्राउंड चुटकियों में चेंज क कर सकते हैं वीडियो सुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है यदि हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी जरूर दमाएं तो चलिए फ्रेंड शुरू करते हैं सिंपली आपको गूगल में टाइप करना है www.remove. बेजी और सर्च कर देना है जैसे इस आप सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस परकार का इंटरफेस कुल के आ जाएगा अब हमें है अपलोड इमेज पर क्लिक करना है और जिस फोटो का बाइग्राउंड चेंज करना है उससे सेलेक्ट कर लेंगे और डन कर देंगे या आटोमेटिक ही आपके फोटो के बाइग्राउंड को चेंज कर देगा अब यहाँ पर हमारे फोटो का बाइग्राउंड रिमूब हो चुका है अब हमें मन्चाहा बाइग्राउंड लगाने के लिए इडिट पर क्लिक करना होगा इसमें डिफाल्ट रूप से धिर सारे बैग्राउंड दिये गए हैं आप इनमें से भी चूच कर सकते हैं इसमें धिर सारे बैग्राउंड दिये गए हैं जो भी आपको पसंद है उसे आप सिलेक्ट कर लीजिए मान लीजिए मुझे ये पसंद है मैं इसे सिलेक्ट कर लिया सिलेक्ट करते ही जिस बैग्राउंड को आप सिलेक्ट करेंगे वह आपके इमेज में लग जाएगा यहां से आप इसे simply download कर सकते हैं अगर आप इसके पीछे solid color जैसा background लगाना चाहते हैं तो यहां पे आपको color पे click करना होगा और धेड सारे colorful background आपको दिखाई देंगे इसमें से आप किसी, को भी select कर लीजिए वो background आपके image के पीछे लग जाएगा मान लीजिए आपको other background लगाना है तो इसके लिए simply हाँ select photo पे click करेंगे और image के पीछे आपको जो भी background लगाना है उसे choose कर लीजिए और done कर दीजिए जिस भी background को आप change करेंगे वो automatic image के पीछे लग जाएगा और इसे आप यहाँ से download कर सकते हैं या आपके gallery में save हो जाएगा दोस्तों अगर आप अपने image में कुछ part को erase करना चाहते हैं तो यहाँ पे erase आप संदिया है इस पर आप click करिए और यहाँ से eraser का side चोटा बड़ा कर सकते हैं और यहाँ से image में आप कुछ भी जो है मिटा सकते हैं देखे यहाँ इस image पर यहाँ बगल में थोड़ा सा erase करना है तो हम eraser पर click करके यहाँ पर erase कर सकते हैं देखे यह मिट जा रहा है और इसे undo करने के लिए simply यहाँ पर click करेंगे तो यह फिर से दोबारा आ जाएगा दोस्तो आपको हमारे वीडियो कैसे लगा कमेंट बाक्स में जरूर बताएं